तो जाहिए दोस्तों आज की इस नए वीडियो में आप सब लोगों का फिस से स्वागत है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंपोर्टेंट अपडेट आई है पोर्टर पार्टनर अप्लिकेशन से जहां पे अगर आप पोर्टर पार्टनर हैं तो आपको अपोर्टर कमपनी लोन सेंक्शन करेगी जी हां दोस्तों इस इन शोर्ट अगर आपको कोई लोन की रिक्वार्मेंट है लोन चाहिए तो अब पोर्टर कमपनी आपको लोन प्रोवाइड कर सकती है तो यह एक अच्छी खबर है और अच्छा अपडेट है पॉर्डर कमने की तरब से तो लोन लेने के लिए अब आपको क्या करना पड़ेगा और क्या इसके रोलुसेंद लेगूलेशन है कुछ security deposit करनी पड़ेगी यह सारी के सारी details में आगे बताऊगा तो बकाईदा में आपको एक demo दूगा कि आप कहां से loan ले सकते हैं पोर्डर पार्टनर अगर है application से कहां से loan ले सकते हैं तो यह सारी procedure में आगे demo में बताऊगा तो बिना time दोआए दोस्तों चलिए शुरू करते हैं अपना demo तो demo शुरू करने से पहले आप सब लोग को बता दूँ अगर आप first time यह channel का आए है first time video देख रहे हैं तो आप अभी के अभी चैनल को subscribe कर लीजिए ताकि आने वाले दिरों में आपको ऐसे videos मिलते रहेंगे तो चलिए बढ़ते हैं आगे demo के दर तो दोस्तों अब हम आचुके हैं हमारी mobile screen पे तो simply अब आपको करना क्या है जो आपका portal partner application है उसके उपर हम click करेंगे तो इसको open करेंगे open करने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि कहां पे ये update आया है तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आपको पहले play store में जाना होगा और play store में जाके आपको आपका जो portal partner application है उसको update करना होगा अप्डेट करने के बाद ही आपको यहाँ पे loan का जो section है जहाँ पे यहाँ पे new update आया है वो आपको दिखेगा तो अब simply आपको करना क्या है दोस्तों यहाँ पर जो setting का button है ऐसे click करना है setting के button पे click करने के बाद यहाँ पे आपको चोथा option loan का दिख रहा है यहाँ पे simply हम click करेंगे click करने के बाद दोस्तो अब आपको कुछ ऐसा interface दिख जाएगा तो दोस्तो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ rules and regulation क्या है porter का तो यहाँ पे दोस्तो porter क्या कह रहा है यहाँ पे मुझे तो मैं eligible नहीं हूँ loan लेने के लिए क्यूंकि आप ज़्यादा order लें जितने ज़्यादा orders लेंगे जितना आपका जो continuity रहेगा porter partner की application में उसके हिसाब से आपको loan दिया जाएगा तो यह तो था दोस्तो porter company का condition के आपको loan कैसे मिलेगा तो आपको सबसे ज़्यादा से ज़्यादा order लेने है ज़्यादा continuity करना है आपको continue रहना है इस application में काम करते रहना है तब भी जाके आप eligible होंगे loan के लिए तो अब loan का क्या system है आपको कैसे repay करना है और कैसे मिलेगा उसके बारे में discuss कर लेते हैं तो यहाँ पर दोस्तों साफ साफ इनोंने लिखा हुआ है कि आपको जो loan आप जितनी लेंगे उसका जो repay होता है वो weekly होगा जी हाँ दोस्तों तो weekly आपको pay करना है और यह पेसा कहां से आपको pay करना है आपका जो porter partner application में जो wallet है वो हर हफ़ते आपका जो porter का wallet है उसमें से porter company deduct करेगी वहीं से पेसा कटेगा आपकी wallet से तो यहाँ पे second क्या है आपको कोई भी कुछ भी security वगेरा कुछ collateral security वगेरा देने की कोई जरूरत नहीं है आप porter partner हैं आप लंबे अस्टे से काम कर रहे हैं तो आपको easily loan मिल जाएगा company की तरब से और यह quick approval है दोस्तों यहाँ पे within 24 hours में आपको loan दिया जाएगा आपके bank account में जो आपने wallet में अपना bank account दिया है उसमें तो है दोस्तों बहुत ही simple सा यहाँ पे दिया है इन लोगों ने ज्यादा Thompson condition नहीं है बहुत ही simple है बहुत ही easily आप loan ले सकते हो पोटा से अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि अगर आपको loan की requirement है तो पोटा company loan दे रही है और आपका eligibility criteria क्या है क्या नहीं है सारी के सारी details पता चलते होगी तो दोस्तों आज की वीडियो में तो बस इतना ही तो मिलेंगे अगले knowledgeful वाले वीडियो में तो तब तक के लिए आप सब लोगों को पता है कि आपको क्या करना है आप सब लोगों को खुश रहना है स्वस्त रहना है और ज्यादा से ज्यादा earning करनी है तो मिलेंगे नए knowledgeful वाले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई जैहिन